हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग दमन दीव और दादरा नगर हवेली के विलय के विषय में चर्चा करने जा रहे हैं। ये दोनों भारत की यूनियन टेरिटरीज हैं, यानी संघ राज्य क्षेत्र हैं, जिन्हें बोलचाल में केंद्र शासित प्रदेश के नाम से जाना जाता है। नवंबर 2019 में संसद ने एक विधेयक पेश किया। पारित करने के बाद राष्ट्रपति ने 9 दिसंबर 2019 को इस पर अपने हस्ताक्षर कर दिए और यह कानून बन गया। इस कानून का नाम बना Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli merger of union territories act 2019। और इस अधिनियम के माध्यम से दोनों यूनियन टेरिटरीज का परस्पर विलय कर दिया गया। यह अधिनियम 26 जनवरी 2020 से प्रभावी हो गया, यानी लागू हो गया। संसद को यह अधिकार है कि वह राज्य और संघ राज्य क्षेत्र की सीमाओं में, सीमा क्षेत्रों में कोई भी परिवर्तन कर सकती है। अनुच्छेद 3 के अंतर्गत संसद को यह शक्ति दी गई है और संसद ने इसी शक्ति का प्रयोग करते हुए दोनों यूनियन टेरिटरीज का विलय किया है। संसद के द्वारा ऐसा कोई भी विधेयक सदैव साधारण बहुमत से पारित किया जाता है और साधारण बहुमत से पारित होने का आशय है कि संसद के दोनों सदन अलग-अलग पारित करते हैं और उन सदनों में जितने उपस्थित हैं और जितने मतदान में हिस्सा ले रहे हैं उनके आधे से एक सदस्यों के द्वारा पारित किया जाता है। और जब संसद इस प्रकार साधारण बहुमत से कोई कार्य करती है, इससे संविधान में यद्यपि परिवर्तन आता है, लेकिन इसे संविधान संशोधन नहीं कहा जाता। जैसे दोनों यूनियन टेरिटरीज के विलय करने से अनुसूची 1 में परिवर्तन आया है। अनुसूची 1 में सारे राज्यों के और संघ राज्य क्षेत्रों के नाम लिखे गए हैं। पहले वहां पर 9 यूनियन टेरिटरीज वर्णित थी। जम्मू कश्मीर और लद्दाख बनने के बाद यूनियन टेरिटरीज की संख्या 9 हो गई थी, लेकिन अब इस विलय के बाद यूनियन टेरिटरीज की संख्या घटकर 8 हो गई है। हालांकि ये अंतिम उठापटक नहीं है, भविष्य में और भी संभावनाएं बनी हुई हैं। यूनियन टेरिटरीज का विलय क्यों किया गया है, हम लोग इस विलय पर चर्चा करते हैं और कुछ तथ्यों की ओर भी चर्चा करेंगे जहां से प्री में प्रश्न संभावित हैं, बन सकते हैं। विलय का निर्णय इसलिए लिया गया क्योंकि सरकार मिनिमम गवर्नेंस, मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस, कम सरकार अधिक शासन के एजेंडे पर कार्य कर रही है। सरकार का आकार छोटा हो और शासन की गुणवत्ता में वृद्धि हो, यानी शासन और प्रशासन की क्षमता में वृद्धि के लिए यह निर्णय लिया गया है, जिससे सर्विस डिलीवरी कैपेसिटी बढ़ाई जा सके।
इसका दूसरा उद्देश्य सरकार के द्वारा नीतियां बनाने में, निर्णय लागू करने में, जितनी भी सरकार की स्कीमें हैं उन स्कीमों को बेहतर तरीके से लागू करने में और उनकी निगरानी रखने में प्रभावशीलता का विकास करना है, इम्प्लीमेंटेशन और मॉनिटरिंग की क्षमता को बढ़ाना है। और अंतिम बात, अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज होने से संघ सरकार का अलग-अलग बजट व्यय होता है, इसलिए खर्च ज़्यादा होता है। इस अपव्ययता को कम करने के लिए, यानी प्रशासनिक व्ययों में मितव्ययता लाने के लिए यह विलय किया गया है। निश्चित रूप से विलय अच्छे परिणाम देने वाला सिद्ध होगा। ये दोनों यूनियन टेरिटरीज भारत के पश्चिमी तट पर स्थित हैं, गुजरात की तटीय सीमा पर स्थित हैं, इसलिए भारत के लिए सामरिक महत्व भी रखती हैं। हमने चर्चा की कि यूनियन टेरिटरीज का विलय क्यों किया गया है। अब हम लोग इन यूनियन टेरिटरीज के कुछ ऐतिहासिक पहलुओं पर भी चर्चा कर लेते हैं, जहां से प्रश्न बनने की संभावना है। दोनों यूनियन टेरिटरीज स्वतंत्रता से पूर्व पुर्तगाल के नियंत्रण में थीं। सबसे पहले दादरा नगर हवेली का विलय किया गया। 1954 में जब अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने भारत के पक्ष में निर्णय दिया, तब इसे पुर्तगाल से ले लिया गया और भारत में विलय कर लिया गया। 1960, 1954 से लेकर 61 तक दादरा नगर हवेली के ही लोगों के द्वारा चुने गए प्रशासक के माध्यम से यहाँ का शासन चलता रहा। 1961 से इसे यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, तब से यह यूनियन टेरिटरी बना हुआ है। गोवा और दमन दीव दोनों पुर्तगाल के नियंत्रण में थे। 1961 में पुलिस कार्यवाही के माध्यम से इसका भारत में विलय किया गया। आगे चल करके 1987 में पुनः अधिनियम निर्मित किया गया और गोवा को एक स्वतंत्र राज्य का दर्जा दे दिया गया। गोवा को स्वतंत्र राज्य का दर्जा देने के बाद दमन दीव को गोवा से अलग कर दिया गया और दमन दीव यूनियन टेरिटरी बना रहा। और अब 2020 में 26 जनवरी 2020 से जो कानून प्रभावी हुआ, उस कानून के माध्यम से इन दोनों यूनियन टेरिटरीज का विलय कर दिया गया। अब तक इन दोनों यूनियन टेरिटरीज में एक एक लोकसभा की सीटें हुआ करती थीं। विलय के बाद अब दोनों यूनियन टेरिटरीज को मिला के चूंकि एक कर दिया गया है, इसलिए लोकसभा की कुल सीटें अब दो हो चुकी हैं। न्यायिक क्षेत्र की बात कर लें, दोनों यूनियन टेरिटरीज पर बॉम्बे उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार बना रहेगा। ये महत्वपूर्ण बातें थीं जहां से प्रश्न बनने की संभावना उत्पन्न हो सकती है। तो इस वीडियो में इतनी ही चर्चा। इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, जानकारियां मिलती रहें। शेष चर्चा हम लोग नए वीडियो में करेंगे। Thank you, thank you very much.